चीन के इस दावे के पीछे एक बड़ी वजह है और वो है जवाहरलाल Nehru की सरकार, जवाहरलाल Nehru की सरकार, जवाहरलाल Nehru की सरकार।
Arunachal प्रदेश में भारत और चीन के सैनिकों के बीच टकराव चल रहा है। modi सरकार से ये सब पूछने के बजाय कि वो क्या कर रही है, सीमा पर क्या हो रहा है, मीडिया काम पर लग गया बताने के लिए कि आज भी ये सब Nehru की वजह से हो रहा है। इतिहास की बात आगे करेंगे इत्मीनान में, मगर अभी सवाल ये है कि मीडिया वाले क्यों नहीं पूछ पा रहे हैं कि दिसंबर 2022 में अगर कोई अतिक्रमण हो रहा है तो इसके लिए कौन जिम्मेदार है। झूला झुला देने के बाद अगर अब अतिक्रमण हो रहा है तो इसके लिए कौन जिम्मेदार है। गले मिल लेने और पार्टी कर लेने के बाद भी अगर अतिक्रमण हो रहा है तो इसके लिए कौन जिम्मेदार है। टिकटॉक समेत कई ऐप बंद कर देने के बेसिर पैर बहादुरी के बाद भी अगर अतिक्रमण हो रहा है तो इसके लिए कौन जिम्मेदार है। पहली बार नहीं, साल भर सीमा पर बार बार अगर अतिक्रमण हो रहा है तो इसके लिए कौन जिम्मेदार है। पिछले साल भी सीमा पर ऐसे ही अगर अतिक्रमण हुआ तो इसके लिए कौन जिम्मेदार है। 2020 में भी border पर ऐसे ही सेना में संघर्ष हुआ तो इसके लिए कौन जिम्मेदार है। सवालों का जवाब एक लाइन में है, वही जिम्मेदार है जिसकी सरकार है। मगर ये सवाल एंकर कर ही नहीं सकते क्योंकि बस कहने के लिए वो पत्रकार हैं। नमस्कार, मैं samar raj, Bolta Hindustan में आपका स्वागत है। सीमाओं पर जब संघर्ष होता है तब आने वाली खबर हमेशा एक तरफा होती है। अपनी अपनी सुविधा के अनुसार इसे अलग-अलग देश अपनी अपनी जनता को बताते समझाते हैं। हाल ही में हुई झड़प पर भी इसी तरह का माहौल देखने को मिल रहा है। चीन की तरफ सेना को वीर बताया जा रहा है, भारत की तरफ से सेना को महावीर बताया जा रहा है। अपनी अपनी सहूलियत के हिसाब से देखी दिखाई जा रही हैं तस्वीरें और वीडियो, एकदम युद्ध उन्मादी माहौल बनाया जा रहा है। मगर असल सवाल नहीं पूछ रहे हैं कि पड़ोसी देश से कैसी वार्ता चल रही है, अगर वो अतिक्रमण कर रहा है तो रोकने में कितनी सफलता मिल रही है। दुनिया भर की अर्थव्यवस्था की रीढ़ बनने का दावा कर रहे हैं अगर ये दोनों देश, तो ये कैसी विदेश नीति चल रही है, आपस में क्यों लड़ भिड़ रहे हैं एशिया के दो सबसे शक्तिशाली देश, इन्हें लड़ाने के पीछे किसकी साजिश चल रही है। पता है आपको अलग लग रहा होगा यहाँ का कंटेंट और अंदाज, ना मार देने ना मिटा देने की बात हो रही है, ना औकात बता देने की बात हो रही है। युद्ध उन्माद हो सकता है इतना हावी हो चुका हो कि समझदारी की बात से चिढ़ हो रही हो, नफरत हो गई हो। वैसे तो मीडिया का काम ये नहीं है कि आम आदमी के बीच युद्ध का उन्माद फैलाए, बल्कि काम तो सिर्फ इतना है कि जो हो रहा है उसकी खबर बताए। हाँ, जो जहां होना चाहिए या नहीं होना चाहिए उस पर भी सवाल उठाए, मगर सवाल उठाने के नाम पर, जिम्मेदार ठहराने के नाम पर अधिकतर पत्रकार सिर्फ और सिर्फ एक काम कर रहे हैं। Nehru ने ये नहीं किया, Nehru ने वो नहीं किया कहकर बस दोष दे रहे हैं। अगर tibbet मामले पर Nehru ने ऐतिहासिक ब्लंडर किया था तो क्या ये बात 2014 के पहले नहीं मालूम थी, जब लाल आंख दिखाने की बात की जा रही थी, सरकार में आने पर निपट लेने की बात की जा रही थी? और अगर अब चीन को दुश्मन ही मान रहे हैं तो तस्वीरें क्या कह रही हैं? कुछ दिन पहले तो गले मिल रहे थे, साथ में पार्टी की जा रही थी। आखिर समाधान तो सरकारों की सामरिक बातचीत से ही निकलेगा, तो फिर टीवी चैनलों के इन एंकरों को, उछल कूद करने वाले इन बंदरों को मैदान में उतार कर क्यों मजाक उड़ाया जा रहा है? देश की सीमा, देश की सुरक्षा जैसे गंभीर मामले पर देश भर में क्यों तमाशा बनाया जा रहा है? ऐन वक्त पर सरकार क्या कर रही है? जवाब देने के बजाय लोगों को मनगढ़ंत इतिहास पढ़ाया जा रहा है, मनगढ़ंत इतिहास बताया जा रहा है।